हलो एवरीवन वेलकम टू अनूबा स्टडी फेक्ट्स तो गाईज आज हम करेंट अफियर्स कर रहे हैं फर्स्ट बीक दिसंबर महिने के फर्स्ट बीक के करेंट अफियर्स को आज हम इस वीडियो में कवर अप करने वाले हैं यह जो session है वो आपके सभी प्रकार के competitive exams के लिए beneficial है चाहे आपका RRB, NTPC हो, SSC, CHS, Jail प्रहरी जो की अभी exam rates सभी को पता चल गई होगी और constable हो किसी भी तरीके का exam जहां पर आपके current affairs से questions पूछे जाते हैं वहाँ पर यह आपके लिए beneficial रहेगी session पसंद आये तो please like कीजेगा, like से बहुत जादा motivation मिलता है जो लोग हम यहाँ पर जो efforts डाल रहे हैं लगता है कि हाँ वो आप लोग को पसंद आ रहा होगा, share कीजेगा, जादा से यादा अपने friends के साथ जो लोग अलग-अलग competitive exams की तयारी करें और comment करकर बता सकते हैं आप लोग को यह session किस प्रकार का लग रहा है, अगर आप इसमें कोई और अपना सुझाव देना चाहते हैं, तो वो भी बता सकते हैं, चैनल पर पहली बारा है, ऐसी तरह की और वीडियो देखना चाहते हैं, तो चैनल को subscribe करके, bell icon जरूर प्रेस कर लेना, bell icon से क्या होता है, आप सभी को जब भी मैं new video upload करूंगी, तो उसका notification मिल जाएगा, चलिए आज का session हम शुरू करते हैं, first question है, computer साक्षरता दिवस कम मनाया जाता है, तो सबसे पहले जितने भी important days बनेंगे, December मास के, उनको हम last में discuss करेंगे, बिलकु last में, 31st December को हम इ अभी के लिए आप समझ सकते हैं कि computer साक्षरता दिवस मनाया जाता है, तो कब मनाया जाता है, ये मनाया जाता है, 2 December को, फिर है और उन्हों दोई, योजना, किस राज में प्रारंब की गई, तो ये जो योजना है, ये योजना वगेरा जितनी भी है, guys, इनको आप अलग से योजना है करके एक पूरा main heading डाल कर उनके अंदर जितनी भी योजना है, अलग-अलग state government द्वारा बनाई जा रही है, या central government द्वारा, आप उनको एक बार note down जरूर करें, क्योंकि exam में क्या होता है, exam के थोड़े दिन पहले बहुत जादा एक तो pressure आ जाता है, कि हम क्या-क पढ़ें, क्या नहीं पढ़ें, तो उसके लिए सबसे अच्छी trick यह है, कि आप अभी से अपने handwriting notes प्रिपेर करते रहें, जितनी भी उजना हैं आती जारे हैं, उनको एक जगह एक paper pen पर लिखते जाएं, तो उससे क्या है, बहुत सादा एक तो help मिलेगी, और आप जब आसम गौवर्मेंट द्वारा लागू की गई, इसमें यह जो औरुनो दोई, यह जो योजना है, इसके अंतरगत क्या है, कि 830 रोपे महिने के दिये जाएंगे, जो भी परवार में महिला मुखिया हैं, उनको दिये जाएंगे, और यह बहुत बड़ी योजना, अभी तक क आसम की सबसे बड़ी योजना है, तो इसमें जो महिला मुखिया है परवार की, उनको 830 रोपे पर महाद दिये जाएंगे, चलिए अब अगर आसम की बात आईए, तो हम थोड़ा आसम से related कुछ facts हैं, जो योजना हैं, या जो एब बगेरा हैं, लाँच किये गए, उनको थ धनवंतरी योजना, औरनोडोई योजना के पहले एक धनवंतरी योजना आसम गवर्मेंट द्वारा लागू की गई थी, दिंग एक्सप्रेस, हीमा दास को दिंग एक्सप्रेस बोला जाता है, जो कि आसम से बिलॉंग करती हैं, फिर है भारत का एक मात्र गोल्डन बाग क के लिए प्रसिद्ध है, तो आसम से इतने कुछ पॉइंट्स आप लोग को याद रखने हैं, फिर बात आती है, फाइजर वैक्सीन को मंजूरी देने वाला जो पहला देश है, वो कौन सा है, युनाइटेट किंग्डम, यूके है, आगे बढ़ जाते हैं, शहद जी के द्वारा, नरेंद्र सिंह तोमर कौन है, तो एक तो ये क्रशी मंत्री है, और केंद्री खाद प्रसंस करन मंत्री है, एक तो क्रशी मंत्री और एक है, कि ये ही, मतलब नरेंद्र सिंह तोमर जी ही, केंद्री खाद प्रसंस करन मंत्री है, ये बहुत जाद मरियम बैविस्टर ने किस शब्द को 2020 का World of the Year घोशित किया है तो pandemic word किसको pandemic word को मरियम बैविस्टर ने किस शब्द को 2020 और आप मुझे comment section में बताएंगे कि quarantine को किस dictionary के दौरा 2020 का World of the Year कहा गया नेक्स्ट मिशन ओलंपिक इकाई में किस खिलाडी को अमेरिका में एक महीने की प्रसिक्षन शिवेर की मंजूरी दी गई है तो किसको दी गई है बजरंग पुनिया को आगे बढ़ जाते हैं खाडी देशों का पहला कोईला आधारित पावर प्लांट इस्थापित किया जा रहा है तो UAE में सबसे तेज 22,000 इंटरनेशनल रन बनाने वाले विराट कोली जो क्रिकेटर बने वो कौन है विराट कोली इस तरीक से भी आपको एक्जाम में कौश्चन देखने को मिल जाते हैं तो ये एक्जाम के पॉइंट ओव व्यू से इंपॉर्टन्ट है तिरुमाला पहाडियों प जाते हैं रास्ट्र प्रदूशन नियंतरन दिवस कब मनाये गया तो 2 दिसंबर 2 दिसंबर को ही क्या मनाये गया था अभी हमने पढ़ा था कंप्यूटर लिट्रेसी डे और क्या मनाये गया तो रास्ट्र प्रदूशन नियंतरन नेशनल पॉल्यूशन कंट्रोल डे किस रा कुछ important facts यहां पर बनते हैं तो उनको हम यहां पर cover up कर लेते हैं कि हल्दी अनुसंधान संसान की स्थापना की जाएगी तमिल नाडू में बाजार कर्ज के मामले में शीश पर है according to अगर हम RBI report के according माने तो बाजार कर्ज के मामले में तमिल नाडू राजर शीश पर है और मच मचली उतपादन में शीश पर रहा इसने गुजरात को पीछे छोड़ा मचली उतपादन में इतनी बात हमें तमिल नाडू से और याद रखनी है फिर है एक मुष्ट बिजली बिलनिप्टान योजना ये देखिए जितनी भी योजना है आप अलग से एक पूरा paper लेकर या रजिस्टर जिस पर भी आप अपने रोट्स बनाते हैं ये जितनी भी योजना है आ रही है वो सभी बहुत जादा important exam के point of view से तो आप सभी को एक साथ लिख लीजिए और उनके सामने state का नाम लिखिए और मैं आपको session में भी कराऊंगी अलग से पूरी जितनी भी योजना हैं वो में एक अलग से वीडियो में आपको कराऊंगी अगर आप जानना चाहते हैं तो मुझे comment section में बताईएगा कि आप करा दीजिए एक मुश्ट बिजली बिलनिप्टान योजना का जो शुभारंब है वो किस सरकार द्वारा किया गया तो गो आखे द्वारा नेक्स्ट है देव दीपावली दिवस महोसव किस सराज में आउजित किया गया तो वारण असी में कहां पर किया गया वारण असी में US Air Quality Index में दुनिया का सबसे प्रदूशिश शहर कौन सा बन गया है तो वो बना है लाहोर दुनिया का सबसे प्रदूशिश शहर नेक्स्ट है दौरे सरकार अभ्यान किस सराज में शुरू किया गया तो पश्चिम बंगाल में दौरे सरकार जो अभ्यान है या जो योजना वगेरा होती है मैं आपसे मैं बार बार कह रहे हूँ इनको जरूर एक अलग से आप लोग नोट डाउन करते रहिए अब पश्चिम बंगाल की बात आईए तो पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या है कोलकाता कोलकाता किस नदी के किनारे बसा हुआ है तो हुगली नदी यहां की सी एम कौन है ममता बैनर जी गवर्नर कौन है जगदीव धनगर संधाने अप पश्चिम बंगाल के द्वारा लॉंच किया गया उसके बाद नेशनल पार्क सुन्दरवन नेशनल पार्क है बकसा नेशनल पार्क है उसके बाद जो एक और योजना चालू की गई वो है मातर स्मृतियोजना स्नेhar पारुष योजना और प्रोचेस्था यह आपके एक्जाम के point of view से बहुत जादा important रहेंगी तो पश्चिम बंगाल से इतने facts आप लोगों को और याद करने हैं फिर है छोटे जानवरों के लिए पहला eco bridge कौनसा eco bridge का उधगाटन किस राज में किया गया तो जो eco bridge है वो क्या काम करेगा जो छोटे जीव होते हैं जिसे reptiles जिने हम सरीसरब बोलते हैं तो वो जब road को cross करते हैं तो दुरगटना ग्रस्त हो जाते हैं तो उन जीवों की life safe करने के लिए उत्राखंड government के द्वारा एक bridge जिसका नाम है eco bridge का उधगाटन किया गया तो बाइदी उत्राखंड government उत्राखंड से अब हमें क्या क्या आद रखना एक तो coronavirus portal एक द्रस्ती नाम का portal launch किया गया था जो की सटीक जानकारी देने के लिए helpful है बिरोजगार युवाओं के लिए hope portal कौनसा hope portal भारत का पहला लाइकेन पार्क कहा है तो उत्राखंड में है जिम कॉर्वेट नैशनल पार्क कहाँ पर है तो उत्राखंड में है और सबसे पुराना नैशनल पार्क कानसा है तो जिम कॉरवेट नैशनल पार्क जो की कहा है उत्राखंड में और फूलो की घाटी उत्राखन तो guys ये इतने सारे important facts बन जाते हैं एक एक state से तो आप चाहें तो अलग से एक एक state का नाम लिखकर वहाँ पर जितनी योजना है जो भी corona के regarding app launch किये गए या फिर जो भी online study के लिए app launch किये गए जितनी भी योजना वगेरा है नेशनल पार्क है वो सभी आप नो down कर सकते हैं और अगर आप चाहते हैं कि मैं अलग से एक वीडियो इस पर बनाऊ तो let me know in comment section नेक्स्ट है आदी महोसब मद्य प्रदेश का जो शुभारंब है वो किसके द्वारा किया गया तो जनजातिय मंत्री अरजुन मुंडा जी के द्वारा किया गया माउंट इली लेबो टॉक ज्वाला मुखी फटा तो कहां पर इंडोनेशिया इंडोनेशिया से आप एक और चीज याद रख सकते हैं कि 80 से लेके 90 प्रतीशत तक जो ज्वाला मुखी है वो इंडोनेशिया में ही फटते हैं तो अगर option में इंडोनेशिया है और आपको अगर confusion है कि कौन से देश की तरफ में टिक लगाऊं तो एक बार आप इंडोनेशिया की तरफ जाकर देखी अगर option में इंडोनेशिया है तो आप टिक लगा सकते हैं अगर आपको confusion हो रहा है क्योंकि 80 तू 90 परसेंट जो हैं जो आला मुखी इंडोनेशिया में ही फटते हैं विश्व म्रदा दिवस कब मनाया जाता है तो 5 दिसंबर म्रदा दिवस स्वाइल डे हॉरलिक्स प्रोटीन प्लस का brand ambassador किसे बनाया गया तो अक्षे कुमार जी को बनाया गया हॉरलिक्स प्रोटीन प्लस का brand ambassador किस राजने राज की समपूर्ण जनगर्णा को कवर करने के लि जितनी भी योजनाएं आती हैं आप लोग उनको नोट डाउन जरूर करते जाएए स्वास्त साथी योजना की शुरुवात पश्यम बंगाल के द्वारा की गए पश्यम बंगाल से हमने अभी कौन-कौन से पॉइंट से आत करेते हैं एक बार हम रिवाइस कर लेते हैं एक तो इसकी वायू पर बसा है तो हुगली नदी पर सीम कौन है ममताब एनरजी है गवरणर कौन है जगदी धनगण है सुनधाने एप लॉंच किया गया सुनदरवन नेशनल पार्क है बकसा नेशनल पार्क है उसके बाद मातर स्मृत्ती योजना, स्नेहर पौरोश योजना और प्रोचिस्टा योजना ये सब पश्यम बंगाल गौर्मेंट के द्वारा लागू की गई थी चलिए आगे बढ़ जाते हैं वायू प्रदूशर के कारण विश्व की पहली मृत्यू कहां दर्ज की गई कता ये नोश्वल भी क्रिकेटर ने सिवा निव्रत्ती की गोशना की और जी दादूब्धराइंस का नाम बदल कर मा बाराही देवी धाम कर दिया गया तो बाएदी उत्तरप्रदेशख की बात आई आई उत्तर प्रदेश के भी याद अखने कि उत्तर प्रदेश गौर्मेंट के द्वारा कौन-कौन सी चीज़ें लागू की गई तो सबसे पहले तो जो उत्तर प्रदेश उसकी राज़ानी क्या है लखनव, गोमती नदी के किनारी ये बसा है अब यहाँ पर और चीज़ें बालश्रमिक विद्या योजना, नवीन रोजगार छतिरी योजना, प्रवासी राहत मित्र आप, आयुष कवच आप, यह जो आप है वो भी थोड़ा सा आप याद रखेगा कौन-कौन से प्रवासी राहत मित्र आप और आयुष कवच आप, और है मुंड़ दीह रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर बनारस रेलवे स्टेशन रखा गया यह आपको सभी याद होने चाहिए और हर्बल रोड प्रोजेक्ट जो है वो भी उत्तर प्रदेश के दुआरा लॉंच किया गया इसमें क्या है कि जो दोनों साइड रोड के दोनों साइड हर्बल प्लांट्स लगाए जाएंगे हर्बल प्लांट्स मतलब ऐसे प्लांट्स जिनसे औश्डी प्राप्त होती हो ठीक और नेशनल पार्क में आद पीली भी टैगर रिजर्व याद रख सकते हैं तो हमें उत्तर प्रदेश से इतने सारे पॉइंट्स याद हो गए होंगे भारती सेना का जो उप्रमुक है वो किसे नियुक्त किया गया तो लेफटिनेंट जनरल परमजी सिंग को भारती सेना का उप्रमुक नियुक्त किया गया किस राज्य सरकार ने electronic वाहन फॉरम शुरू किया तो by the दिल्ली गॉर्मेंट दास श्रम का हवाला देते हुए चीन से कपास की आयत पर किस देश के द्वारा प्रतिबंद लगा दिया तो किस ने लगा दिया by the अमेरिका नेक्स्ट है एक अंगूठी में 12,638 हीरे जड़कर किस राज्य के ज्वैलर ने गिनीज बोकव वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया तो किस ने बनाया तो सबसे पहले तो स्टेट याद रखी उत्तर प्रदेश और उत्तर प्रदेश के मेरिट मेरिट से हर्षिद बनसल हर्षिद बनसल ने जो कि मेरिट के रहने वाले हैं मात्र 25 वर्ष की उम्र में उन्होंने एक अंगूठी में 12,638 हीरे जड़कर गिनीज बोकव वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया ठीक क्या नाम है हर्षिद बनसल जो की 25 वर्षिए उत्तर प्रदेश की बात आई तो जो लखनव है वो कैपिटल है CM कौन है योगी आदितिनाद है और गवर्णर कौन है आनंदी बिन पटेल है हाल ही में चंद्रमा पर जंडा फहराने वाला दूसरा देश कौन सा बना तो चीन और पहला कौन सा था तो अमेरिका फिक्की के आज के लिए लास्ट है फिक्की के 2022-21 के जो अध्यक्ष है उसके रूप में किसे नुक्त किया गया तो उदैश शंकर जी को तो आज हमारा ये फेक्ट वाला जो वन लीनियर फेक्ट के रूप में हमने फिस्ट वीक ऑफ दिसेंबर मन्त के करेंट अप्यास डिसकस कर ली आए होप आप लोग को सेशन पसंद आया हो पसंद आया हो तो प्लीज लाइक करना शेर करना जो लोग अलग-अलग आप लोग के पास पहुँच जाता है चलिए नेक्स सेशन में नेक्स टॉपिक के साथ मिलेंगे थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो